तो ये देखो प्यारे बच्चों एक छोटा सा सवाल है। ये कहते हैं कि yellow light is replaced sodium lamp, sodium lamp का जो येलो लाइट है रिप्लेस कीजिए अनदर मोनो ब्लू लाइट से। जो येलो था ब्लू लाइट उसको वाई डी एस सी सेटअप है, वाई डी एस सी सेटअप है, आई होप कि ये सेटअप आप पढ़े होगे। तो रिप्लेस कर देते हैं सेम इंटेंसिटी का। तो अगर मैं सेम इंटेंसिटी का रिप्लेस कर देते हो तो तुम्हें फ्रिंज विड्थ पे क्या फ़र्क पड़ेगा, तो fringe width beta is equal to lambda capital D upon small D होता। आप आई होप की पढ़े होगे विबग्योर, तो अगर आप विबग्योर की स्टडी करें तो इधर से मैं इधर जाता हूँ तो लैम्डा की वैल्यू इंक्रीज होती है। जो रेड होता है उसकी लैम्डा मैक्सिमम होती है और जो वायलेट होता है उसकी लैम्डा मिनिमम होती है, ठीक ना। तो ये लैम्डा मैक्सिमम और मिनिमम ये वाली चीज़ यहाँ से होती है। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे जब इधर से इधर जाओगे तो लैम्डा की वैल्यू बढ़ेगा। तो सबसे पहले कौन सी येलो लाइट देखो कहाँ है, तो येलो वाली अपनी जो है, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, तो येलो यहाँ पर है, दिस इज द येलो, ये है येलो, ठीक है। तो येलो यहाँ पर जब ब्लू से रिप्लेस करोगे तो वायलेट इंडिगो ब्लू, ये है ब्लू, ठीक है ना। तो ब्लू, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप इधर से ये जो लैम्डा ऑफ येलो है is greater than lambda of blue, मतलब आप वेव लेंथ कम कर दिए ना। तो वेव अब इधर से इधर आ रहे हो तो लैम्डा क्या है, डिक्रीज कर रहे हो, लैम्डा डिक्रीज कर रहे हो तो beta is directly proportional to lambda. अगर लैम्डा की वैल्यू अपना लैम्डा की वैल्यू कम करोगे तो बीटा की वैल्यू भी क्या होगी, कम होगी। अगर लैम्डा कम होगा तो बीटा भी कम होगा। तो fringe width will be decreases, ठीक ना, इंक्रीज नहीं होगा, अनचेंज नहीं रहेगा, और ये fringe will become less intense, ठीक है, इंटेंसिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Thank you.